दो देशों के बीच दुश्मनी होती है और उनके बीच युद्ध होता है तो उनके भी नियम होते हैं लेकिन रूस युक्रेन के बीच युद्ध में दोनों देशों की तरफ से सभी नियमों की धंजिया उड़ाते हुए एक दूसरे पर हमले किये गए सन्य हत्या और अन्यमामलों में युक्रेन की तुलना में रूस मजबूत इस्थिती में है तो उसमें हमलों में नियमों की अधिक अंदेखी की और युक्रेन के उर्जा इंफ्रास्ट्रक्चर पर अब तक कई बार हमले कर चुका है अब रूस ने एक बार फिर युक्रेन के उर्जा इंफ्रास्ट्रक्चर पर बड़े पैमाने पर हमला किया है रूस के हमले ने पूरे युक्रेन के बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर को लुक्सान पहुचाया है ये हमले लंबी दूरी की मार करने वाले मिसाइलों और अन्य सैन हत्यारों से किये गए है युक्रेन के राष्टपती ब्लाद्मिर जलेंस्की ने हमलों की पुष्टी की है और उन्होंने कहा कि हमला कीव क्षित्र में भी हुआ था जलेंस्की ने दावा किया कि बैराज में बुन्यादी धाचे को निशाना बनाने वाली 50 से अधिक मिसाइले और 20 ड्रोन शामिल थे हाला कि युक्रेनी वाइव सेना ने रूस की 49 मिसाइलों और लगभग सभी ड्रोनों को मार गिराने का दावा किया है युक्रेनी उर्जा मंत्री जर्मन गैलिश्चेंको ने एक फेस्बुक पोस्ट में लिखा कि रूस ने पोल्टावा, किरोबोग्राद, लविव, इवानो, फ्रेंकिवस, विनिट्सा, शित्रों के साथ साथ रूस के जापुरेज़ेक्षेत्र के युक्रेनी यंत्रित हिस्से में बिजली उत्पादन और ट्रांस्मिशन सुविधाओं पर हमला किया इसका साथ ही मंत्री ने लोगों से उर्जा को बचाने का भी अनुरोध किया है पावर ग्रिड ऑपरेटर DTEK ने इस घटना को युक्रेनी उर्जा उद्योग के लिए एक और बहुत कठिन राद बताते हुए कहा कि रूस ने उसके तीन थर्मल पावर प्लांटों पर हमला किया उन्होंने यह भी कहा कि हमलों से मद्दक्षेत्र में एक साइट पर उपकरण भी प्रभावित हुए है रूसी हमले से युक्रेन के रेलवे को भी नुक्सान पहुचा है युक्रेनी रेलवे ने कहिरसोन में नागरिक रेलवे इंफ्रास्रक्चर पर हमले की सूच न दी हमले में रेलवे की पट्रियां और स्टेशन छतिगरस्थ हो गया जिस से यातायाद बाधित हो गया है लुरिक शेत्र के सैने प्रशासन के प्रमुक मक्सिम कोजिस्की ने कहा कि हमलों में एक स्थानी भूमिगत प्राकृतिक गैस बंडारन और एक थर्मल पावर प्लांट को निशाना बनाये गया युक्रेन के विदेश मंत्री दिमित्री कुलेवा ने पिछले हफते कहा था कि बार बार होने वाले रूसी हमलों ने देश की आधी उर्जा प्रणाली को ध्वस्त कर दिया है आपको बता दे कि रूस ने पहली बार साल 2022 में युक्रेन के उर्जा इंफ्रेस्रक्चर को निशाना बनाया था उसी वर्ष औक्टूबर में युक्रेन ने रूस के क्रिमियन विजबर हमला किया था हलाकि शुरुवात में यूकरेन ने हमले की जिम्मधारी से इनकार कर दिया था लेकिन बाद में उसने हमले में अपनी भूमिका को सुईकार करते हुए कहा था कि उसका उद्देश रूसी रसत को कमजोर करना था